जय हिंद फ्रेंड्स, मैं Pankaj Kumar आप सभी लोग का अपने इस YouTube channel के मंच पर हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते होंगे, इस बार से भारत की सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में एडमिशन की प्रवेश प्रक्रिया केवल एक एग्जाम के थ्रू कराई जाएगी, यानी common universities entrance test under graduate programme in 2022 से 23। इसी एडमिशन न्यूज की कड़ी की चर्चा करते हुए आज हम चर्चा करेंगे भारत के एक ऐसे प्रसिद्ध विश्वविद्यालय की जिसे आप जानते जरूर होंगे, संगम नगरी Prayagraj में स्थित पूरब का ऑक्सफोर्ड कहा जाने वाला इलाहाबाद विश्वविद्यालय की। जैसा कि आप जानते होंगे, इलाहाबाद विश्वविद्यालय एक केंद्रीय विश्वविद्यालय है। तो उसी की कड़ी की चर्चा करते हुए इस बार से भारत के जो है सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में जितने भी एडमिशन कंडक्ट करा रहे हैं उन सभी यूनिवर्सिटीज की मैं चर्चा करूंगा। तो आज हम चर्चा करेंगे इस स्पेशल बुलेटिन में जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय की। एक नो इलाहाबाद विश्वविद्यालय Prayagraj उत्तर प्रदेश भारत में नोटिस बोर्ड पर यदि एक सूचना आई थी, आप यदि आप देखेंगे तो जानेंगे, जो है Official Website पर विजिट करके डेट 30 मार्च 2022 को वो नोटिस थी, To The Director Admission University of Allahabad Prayagraj. Subject उसका जो था conduct of common universities entrance test CUET under graduate programme 2022 for under graduate programmes in central universities for the academic session 2022 से 23 रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। इसके लिए मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय की जो है vice chancellor professor Sangeeta Srivastava ma'am ji का बहुत ही आभार और धन्यवाद प्रकट करता हूं कि उन्होंने इस बार से जो है यूजीएटी को न करा करके जो है CUET के थ्रू, पहले अंडर ग्रेजुएट एडमिशन टेस्ट होता था, जो है CUET 2022 के थ्रू जो है एडमिशन की प्रवेश प्रक्रिया संपन्न कराने के लिए जो है NTA के द्वारा कराई जाने वाली प्रवेश परीक्षा में भाग लेने के लिए जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय के अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम संबंधित सभी कोर्सों के लिए कंडक्ट कराने का निर्णय लिया। इसके लिए मैं दोबारा प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव मैम जी का जो है आप धन्यवाद और आभार प्रकट करता हूं सभी विद्यार्थियों और अपने सभी दर्शकों की तरफ से, जो इस बार से प्रवेश प्रक्रिया जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय में NTA CUET के थ्रू लेने के लिए सहमति दर्ज की। तो इस बार जो है मैं ये बता देना चाहता हूँ, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में CUET के थ्रू जो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम हैं किन किन में होगा वो मैं बता दे रहा हूं आपको। और आप वहां जाएंगे तो क्लिक करेंगे जब, अ, NTA की Official Website पर CUET के लिए, तो उसमें कोर्सेज सारे आएंगे और बता भी दे रहा हूं मैं कौन कौन से कोर्सेज में कंडक्ट एग्जाम कराया जाएगा। BA, BSc maths, BSc bio, BSc family and community science या होम साइंस और BCom, bachelor of performing arts BPA, bachelor of fine arts BFA और BA LLB honours. BA LLB honours यानी in integrated five years course LLB के लिए वह अपना एंट्रेंस अलग से कराएगा, लॉ एडमिशन टेस्ट के नाम से कराता है, जैसा पहले कराया जा कराया जा रहा था LLB three years, but L B A L L B in five years जो है सी यू ई टी के थ्रू होगा। ये बहुत ही ध्यान दीजिएगा। तो आप फॉर्म अप्लाई करने से पहले इलाहाबाद की Official Website पर जाइए और वहाँ से जो है आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन को डाउनलोड करिए। उसके बाद तुरंत जो है सारा डिटेल्स ब्राउज़र में जो है इंफॉर्मेशन एंड गाइडलाइंस सारी दी गई हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के Official Website पर आप विजिट करेंगे तो University of Allahabad brochure of under graduate admission in regular and professional courses for the session 2022 से 23। बिना Official Website पर इंफॉर्मेशन बुलेटिन पढ़े बगैर आप अप्लाई फॉर्म मत करिएगा। उसके साथ साथ आप NTA की वेबसाइट से भी देखिए कि उसमें सब्जेक्ट एलिजिबिलिटी किसको जो है स्लॉट फर्स्ट और स्लॉट सेकंड में कैसे सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, तभी जाकर के आप कोई निर्णय लीजिएगा। नहीं तो जरा सा भी, थोड़ा सा भी यदि आपने सावधानी नहीं बरती तो आपके आवेदन प्रक्रिया में फॉर्म में जो है त्रुटि हो जाएगी। और जो है डाउनलोड करने के बाद आप इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से आई बी डाउनलोड करिए, इंफॉर्मेशन बुलेटिन, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन देखिए और तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो एडमिशन प्रक्रियाओं से संबंधित, वो समस्त रिजर्वेशन एंड कोटा जो है, ठीक है, और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन फॉर जो है वो आपको सेलेक्ट करेंगे सिलेक्शन के बाद। तो इन तमाम सारी खबरों को देखने के लिए आप जो है मेरे चैनल को subscribe करें और आपके comment जरूर करें। मैं बता दे रहा हूँ, comment करेंगे तभी जाकर के मैं आपके प्रश्नों का जवाब दे पाऊंगा, तभी उस प्रश्न से संबंधित मैं वीडियो बना पाऊंगा। तो आप comment करिए, उसके बाद मैं आपके प्रश्नों का जवाब देने की, चाहे जीत किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की बात कर रहा हूँ, जो भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से संबंधित यदि आपको जानकारी चाहिए भारत के सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों की, वो आप comment करिए, मैं उसकी पूरी कोशिश करूंगा आपको जानकारी देने की। तो ये अंत में मैं सभी उन लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूं कि जिन्होंने मेरे चैनल को subscribe किया, like किया और share किया। तो इसी तरीके से प्यार बनाए रखिए और मैं चर्चा कर देना चाहता हूं, दोबारा आप सभी लोगों का धन्यवाद देता हूं। और जो है central Common Universities Entrance Test की हर तरीके की जानकारी देखने के लिए आप मेरे चैनल से लगातार जुड़े रहिए और आपको समस्त जानकारियाँ दी जाएंगी। आप comment करके सेक्शन में सवाल जरूर पूछिए। तो आज हम इलाहाबाद विश्वविद्यालय से संबंधित सारी प्रक्रियाओं को बताएं। आप आईबी डाउनलोड करें, वहां से आईबी डिटेल्स को टोटल, टोटल पढ़ लें। उसके बाद ही NTA CUET के वेबसाइट पर भी जाकर के जो है आप वहां से डाउनलोड करें आईबी को और एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट संबंधित समस्त प्रोसेस को देखें, उसके बाद ही अप्लाई करने का निर्णय लें। तब तक के लिए फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। जो है आप मेरे चैनल को subscribe करें, like करें, share करें, bell icon को प्रेस करें और लगातार अपडेट रहें। मैं उन सभी चीज़ों से CUET से संबंधित लाऊंगा जो आपके लिए ताकि आसान हो जाए प्रवेश प्रक्रिया में। और सभी को बधाई और सभी मेहनत करें बिल्कुल, और बिना मेहनत के जो है एग्ज़ाम जो है उसका सिलेबस स्ट्रक्चर देखें, खूब लगातार पढ़ते रहें। और मैं अभी आपको सिलेक्शन होने के लिए सभी छात्र एवं छात्राओं को बधाई देता हूं। आप जाएं, नए वर्ष में प्रवेश लें। तब तक के लिए फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।